वेल्कम फ्रेंट्स, एम सिंग फांडेस यूरोप चनल के आप लोग का स्वागत है, 66 मी BPSC मेंस के GS2 पेपर का RTI कॉपी हमारे सामने है, इसका हम लोग अब लोगन करेंगे और जानना की कुस्स करेंगे कि आखिर क्या वो पॉइंट्स हैं जिसके वज़े से GS2 में लगातार कम मार्किंग हुआ है, और कौन-कौन से GS2 पेपर अच्छा से जाएं, तो यह जो कॉपी आप देख रहे हैं, देख सकते हैं, तीस साथ दो चारे के इसको एक्जामनेशन हुआ था, जैनरल स्टेटी 2 यानि GS2 का भासकराणन जी के कॉपी है, इनको कुल मार्क्स जो मिला है टॉपर्स को ही 150, 55, 60 तक गया है, ठीक है न, तिर 60 मी तक में GS2 के मार्किंग अच्छा होता था, उसके बाद 64, 66 लगा ता GS2 का मार्किंग कम होते चला गया, आईए पहले इसको हम लोग देख लेते हैं, इनका नम्मर देख लीजिए, 14, 17, 16, 16, 16, 16, 15, 15, 15, 15, 16, तो देख स प्रसन का उत्तर देना होता है, तीन फर्स सेक्षन से, तीन दूत्के सेक्षन से, और दो जो होता है, थर्ड सेक्षन से, तो पहला सेक्षन की बात यहां पर की जा रही है, जो कि पॉलेटी सेक्षन होता है, इन्होंने पहले प्रसन का उतर दिया है, पहला प्रसन था कि भा वहां पर राजपाल राश्टपती या राजपाल पूछा जाता है तो इसको बोल सकते हैं यह अक्सर पूछा जाता है तो आई इसको देखते हैं भारत का एक राश्टपती होगा, यह देखते हैं प्राजपाल都 को म cabinet के रूप में और इसको इन्होंने सब को यहां पर इलोब्रेट किया कि कारी पालिका के रूप में क्या क्या है तो राश्ट्रपदी देश के समय धान करता है अब फिर विधायका के भूमी कावें भी उन्हें काया की राश्ट्पदी संसद के को विघटन एवं सद्र का समापन कर सकता है इस तरह से और जो भी चीज़े हैं वह प्रधान मंतिर द्वरा किये जारे कारियों का जानकारी प्राप्ट कर सकता है फिर भीतिय भूमिका को यहां पर उन्हों सब्सक्राइब करता है ने भूमिका के पास इन सब भूमिकाओं के अतरिक सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने का अधिकार ने तो देश में राष्ट पती की भूमिका सरवोच मुखिया के समान होती है अब वह पहले तो राष्ट पती के बारे में बदाए अब जो सबाल पूचा जारा है कि मतलब की युवासलत सेथाने तो कुछ नहीं करता है तो उसका यहां पर उन्होंने बतलाने की कोशिस कि देश में राष्ट पती की भूमिका सरवोच मुखिया के समान होती है जो कि सभी को आदेश कर सकता है एक राष्ट पती को केवल सब्सक्राइब मंत्री मंदल के फैसले को मानने के लिए बाद नहीं था लेकिन सब्सक्राइब का है कि राष्ट पती भले ही किंग नहीं होता है लेकिन उसके पास भी सकती होती है तो थोड़ा सा यह कंक्लूजन को और भेतर ढंक से लिख सकते थे और इस बात की पुष्टी वो करते कि हां किनकिन कंडिसर में उन्होंने संसोंधन और संसां संसोंधन का जिकर किया है वह अच्छा एक स्टेप है इसके अतरिक तो और कुछ भूमिका का जिकर करते हैं जहांपर पताते कि नहीं जो मतलब की यह जो बिलकुल एक तरह से मंद्रि मंडल के फैसले के आगे यह नत्मस्तक होते हैं या मनने के लिवाद होते हैं साथ-साथ उनकी भी कुछ और सक्तियों था उसको पैरलल करते तो और यह बहतर हो सकता था ठीक है लेकिन खुल मिलाकर एक ठीक है लेकिन इसमें नमरी बहुत कम मिल रहा है आईए दूसरा कुशन दिख लेते हैं कि भारती संगी राचा संब्धानिक रूप से संगी राचा का संधनी के रूप से केंदर सरकार की और जुकाब होता है अब संगी राचा यह होना दो करके 215प पर बना सकता है अब इधाई संबंद में तीन मांगों को बाटा गया है के इसका जिक्रवी किया है उसके बाद अनुशे 252 के तहद जो है तो यह दो से अधिक मिधानमंडल द्वारा निर्नेयों के द्वारा संसत कानून बना सकता है तो यह सब अच्छे ही चीज़ है जो अनुशेद कानून ने जिक्र किया है तो परसास के संबंद में समिधान के भाग ग्यारा कैनूसार 256 से लेकर कि यहां पर कट गया है तक परसास के संबंद का वर्नन है उसके बाद आई अखिल भारती से बाकी बात की जा रही है अनुश के अनुशार राज्यों का चुनाव करवाया जाता है बित्य संबंद की बात की जा रही है भाग बारक अनुशार 259 राज की संबंद का वर्नन है तो चोड़ा मोड़ा जो आपका बेसिक चीज़ है उसको तो आपको देना ही पड़ेगा ठीक है ना और फिर आपको प्रिक् आव एक युक्त की बातर पे कर रहे हैं चैंद्र और राज्यों के बीच-सक्त्यों के बढ़ाण के केंद्र सथी के बीच में प्रताल बारी नजाлов के घ्याते हैं यह कि अजब नहीं है राज केंद्र diamond arg आधिकार है इस तरह से देखा जाए तो केंदर जो है राज्यों को उपर्युख्र प्राबधान किये गए हैं जो कि उन्हें सुधंदरता परदान करती है फिर भी केंदर भारती के संगिये धाचा संभैधानी कुरूब से कंदर के और नमुख है तो इनको इनको इस पर मिला तो कुल मिला के एक बैलेंस यहां पर उटर है ठीक है ना केंदर की और ही तो यह जो सेक्षन है बहुत ही क्रूसियल सेक्षन है आपको मात्र 4% मिलेंगे और 4% में से आपको 3% का उतर देना होता है आप लोग सब दिहान दीजिएगा यह जो GS2 थोड़ा सा तफ इसलिए हो जाता है जैसे कि आप GS1 की बात कीजेगा तो GS1 के section 1 में section 1 में आपको 6% देंगे और 6% में से आपको 3% का उत्तर देना है तो आपके पास बहुत ज़्यादा सुस्तंत्रता आपको वहीं पढ़ है art and culture में है कि आपको 6% में से क्या करना है 6% में से आपको 6% में से 3% का उत्तर देना है ठीक है ना लेकिन यहां पर जब तो दिखिए अब तीसरा सवाल नहीं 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 दिया है कि भारती राज्यों के और समान विकास की कई समाजिक आर्थी कि कीजिए जब भी आप एंसर लिखें तो पहले तो बिहार का उसमें कुछ न कुछ एड़ जरूर करें अंते में दो तीन लाइन का ठीक है ना तो आपके लिए थोड़ा सा यदि जो रिलेवेंट हो अब इरिलेवेंट चीज मत एड़ कर दिए तो यहां पर बताया जा रहा है कि मतलब भारती राजियों का उसमान विकास है तो नई से कई समाजिक आर्थी को राजियनिक समस्यां को जन्म दिया है विहार के विस्स संदर में आपको अलोचनात्मक विस्लिसन करना है यह सब टर्न भी बहुत इंपोर्टेंट हो जाता है तो सतंत्य प्रदाप्ति के बाद भारत राजियों के उसमान विकास की नई के कैस समाजिक आर्थी को राजियनिक समस्यां को जन्म दिया है परतम पंचपर सी योजना से ले करके भारती राजियों के विकास के लिए अनिक कार किये गए हैं जिसमें से और विकास के समाजिक आर्थिक राजनितिक समस्यां भी ने बिरोजगारी गरीवी असिक्षा उद्योग खाथ सुरक्षा चेत्री पहचान प्लाइन इत्यादी अब इन्होंने बिरोजगारी को यहां पर जिकर किया कि कोविट-9 के दोरान यह और बढ़ता है इसमें से सबसे अहम बिरोजगारी है उद्योग धंदों के बंद होने के मजबूर हुएं गरीवी के बारे में यह बोलना है कि एक चीज अच्छा इन्होंने दर्साया है तो इन्होंने यह बैलेंस अच्छा किया ठीक है यह बैलेंस क्यूंकि हमको दिखाना है कि मतलब कि और समान विकास हुआ है किसी राज में जयादा किसी राज में बढ़ा तो सिक्षा की शेदर में दिखा दिया के रहल और बिहार को कंप्रिजन करके इस तरह उद्योग के बाद बिहार में जो है ना फ्रेट एक्विटी पॉलिसी के अनुसार उद्योगों की कहीं बावजूद खाद का भंदारन और उसकी पुन जो है पहुंस सुनिष्चित होने में समय लग रहा है ठीक है ना आपको पता है कि बहुत सारा खास पदार्थ खासुरक्षा क्या भाब में बंधारन क्या होता है कि नश्ट हो जाते हैं चत्री विवाजन उद्यों को किसी एक स्थापित होने के लिए चैसी समस्या है और है कोई नुने ने लिए जोड़े थे कि ज्यादा तर मजदूर बाहर जाकर काम करते हैं तो भारती राज्यों में और समान विकास में प्रतिकूल प्रप्राव निसे बावन में प्रेट इकुविलिटी पॉलिसी के नुसर अद्यों को कहीं भी लगा जा सकता था इनुमें पिछले राज्यो समस्या को दूर सरकार समयक आर्थ विकास की समस्या को दूर करने के लिए प्रहर सामाजप्राव को उसको count करके इसको हम प्रजेंट करें तीए उत्तर को और भेतर धंग से लिखा सकता है था खासका डाटों का प्रियोग करके है HER न जैसे उन्होंने सिक्षा के pada उसी तरह से विरोजगारी के और प्रोईंटर में भी डाटा का प्रयुग करता हैं। मतलब कुछ कुछ पॉइंट कर देके कि अच्छा ग्सम करेंगों भी हार करेंस कीषाइब भी दी किरना नीयुट है। तो किस तरफ से 1.2 में खड़ाम मार्किन होए ह। उसमें सोलर ठीक टाक मारके सको खड़ाब नहीं कहेंगे तो नोगे सब का खड़ा मारकिंग यहां पर किया गया तो सोलर ठीक है लेकिन यह वह सब जो चीज करते हैं तो यह सैथ 20 बैस तक भी पहुंच सकता था करिस्मा मैं का मैंने देखा था कि 155 जी तो अच्छा है स्कोर ह अच्छी बात है अब पूस्टे नमर्प पांच और दी है यहां पर बोल दाता है कि बिहुर सरकार के बिहार वाला सेक्षन है बुगोल में और बिहार के बुगोल को पढ़िए भारत के बुगोल को पढ़िए तो आपका आसानी से निकल जाएगा ठीक है एक पूर्सन तो आपने देख लिया जो सेक्षन वहां पे इस्तेटिक्स डाटा वगड़ा का ज्यादा इस्तेमाल किया ग तब के पास तो बेस जानकारी होना चाहिए जो इस कॉपी में देखने को भरपूर मिला है कोई डॉट नहीं है अब उसके बात थोड़ा सा एडिसन आपको करना है तब आपको नमर मिलेगा तो अच्छी बात है अब आई हम लोग देख लेते हैं यहां पर कुश्चन था कि बिहार सरकार ने उन्हें से आर्थिक सरकार में या या कहा कि गत तीन वर्सों में बिहार का विकासदर भारत के विकासदर से अधिक रहे है अर्थोपस्टा के किन च घ्रोम ने इस प्रगती में योगदान दियु है वर्लन की जब दिखिए ठीक आर्थिक सर purchased के एक एसटी साय निकां से उसी को में अपने आपको एंसर राइटिंग के फारं बिहार के भारत के में भे बजट को भारत की अरस्टैक्टन को को उन्हों। लिपने लिए सबालने के से नूसार कलेश्म घ्यादए यहांद sentence उन्हें पंद्रा लगा दी है तो अचीव बात है जो कि भारत के विकास दर नौदस परसेंस से कहीं ज्याद आए ठीक है तो इसको दिख लेना है आपको अब आए अर्थवबस्ता के निम्ने चेत्रों में बिहार ने परगरत किया और सीधे यहां पर आ जाते हैं किसी चेत्र में पर टाटा पूछ रहा है और सही दाल ली दिए अपको नमर भी अच्छा मिलेगा तो इसका एक पॉजिटिव पॉइंट यह है ठीक है न तो बिहार सरकार करें सारा राज की सतर फिसदी आवा आदे किर्सी पर निर्भड करती आता है इस चेत्र के विकास किया जा सकता है ठीक ह किर्सी या अंतरिक हर खेत को जल परदान करना साथ निश्चे योजना के अंतरगाति हर खेत को किर्सी मतलब कर बना है टेक्स्टाइल उद्योग भार सरकार ने अच्छा इस बार के लिए इंपॉटेंट में बता दो जाओ बहुत इंपॉटेंट टॉपिक है पतानी आप पहली में आया है मई जून के आसपास आया था टेक्स्टाइल और चर्म उद्योग और टेक्स्टाइल नहीं थी ठीक है ना बिहार का उसको आप अच्छे से पर लिजेगा मिंस के फॉर्मेट में डाटा बैना लिजेगा आपको पूछे जा सकते हैं और नहीं भी पूछे की साइट की रूप में इस्तिमाल करते हैं तो दोनों के लिए आपको इंपोर्टेंट है आप पर लिजेगा बेरी बेरी इंपोर्टेंट है वह कौन है बिहार का टेक्स्टाइल नीती और चर्म उद्योग नीती जो 222 भारा सरकार ने पीलाय योजना के अंदर गत पूरी सब्सक्राइब को रहे हैं जिसमें एक प्रिफेंट के शथर में ब्हार ने बेकास किया है बिहार राज का उत्री दक्षिनी में बाल में कि वन अब जीवाब भी यारन के मूर के अलावा कोलत का कर गड़ यह सब जो इसका बोद गया प्र नाइत इक हैंनों जिक्रिया है आ योजनामे रोजगार विकास उपलवद है यह क्या लिए आत्मिर पर चेतर में रोजगार के अभी से उत्पन हो रहे हैं तो थोड़ा सा आपको थोड़ा सा फास्ट है दो सब्दों के बीच में दूरी अच्छी है ताकि सामने में पहले यही काफिया आपके लिए बहुत बा अधिया का तिहार उसके बाद है आपको डेहरी में लगाया जाने के त्यारी है जबकि मुतिहारी में आलू के जो है चिप्स बनाने के फैक्टरी स्थापित की जा चूकि है मखाना आदी चीजों का संबंदत उड्योग भी तेजी से बढ़ रहे हैं अब डेरी के छेतर में इसका लक्ष नमबर वन पराना है पुरे देश में राज में लगवागा असी पस्थी लोग पस्थी संबंदत लगो उड्योग से जुरे हुए हैं इसे तक्निकी रूप से सक्षम करना है यह सब आप इन्होंने चिक्र किया है उड्या के शेतर में दर्भंगा के नीचे ज दूपर बिजली जो इन्होंने जिक्र किया अच्छा है और बिहार में पहले ही जो है विकास काफी तेजी से हुआ है इस से यह पता चलता है कि बिहार अपने लक्ष के परती कितना सजग है अब देख़िए आप बुलिएगा छौनमर दिया है चली ठीक है इनका रीमार क्याते हैं जैक्टर एंडन को लाघा कि यह भटक गये है इन्हों इनको आर्थिक Σर्विक्षन के डाटा के according आगे बढ़ना चाहिए था जो भी सेक्टर्स है ना साथ को सेक्टर्स होगा जिसे इस बार से साथ या नौ सेक्टर्स था उसका क्या क्या है ठीक है ना अपने एडिटोरिया वाला जो भी हर पढ़ा होगा करेंट के लिए उसमें बहुत अच्छी से दिया गया था तो उस डाटा को भी कोई लिख दे तो बहुत अच्छा हो जागी इस बार की बात कर रहे हैं तो वो चीज़ का यहां पे इस पर आभाव था क्योंकि आपको जब आर्थिक सर्वेक्शन की बात करते हैं तो उसके ही डाटा को आपको लिखना है अपने मन से बहुत जादा ज चाड़ेगा अब आज आते हैं कोश्चन नमर्चों कोश्चन नमर्चों था ठीए बिहार में ब्याप्त आर्थिक्वा समाजिक विसमताओं का मुख्य कारण क्या है सरकार दोरा इन हो समांताओं को कम करने के लिए उठाएगे कदमों का आलोचनात्मक मुल्यांकन करना है तो यहाँ पे दिख लिए कि भिहार राजप्रारम से इसमें किसी एक भूमिका का वर्नन कर सकते हैं इसमें से किसी श्चि एक है कि बहुमिका 1 पर लेखिए बिए सब्सक्राइब को आर्थिक और समाजिक मुए नहीं समाजिक बिखक्रव्य करूದ dove सब्सक्राइब सही बात है क्यांकि अफसंडी तीन महिनां अब यहां पर इन्होंने एक चार्ड दिया है आर्थिक विसमता कारण गड़ी भी कोई ने इस बार्ट की जाने कहीं है अब कोई ने लिखाए अब हमारी के दोरान जो है राजियों के साथ विहार में भी प्रफावित किया है विहार राज में इसके लुगों की जाने गहीं है अजार लोगों की बार्ट गारण बिहार राज कसे भी प्रवावित होते हुए इन्हों ने लिखाया चैन संख्या की सब्सक्राइब कर नहीं कर सकते हैं तो थोड़ा सामानता को और अच्छे से डिफैन किया जा सकता था और आपको प्रतेक्स सवाल में स्वालुशन भी देना है ठीक है बीच बचाब कर पूरा सरकार का आलोक्षना नहीं कर सकते हैं एक आपको एस्टेंड लेना पड़ता है तो थोड़ा सा आउसमांता को और वो बहतर ढंग से इसको दर्सा सकते थे अब उस सरकार दरोपाई युवा उधमी योजना साथ निस्चे योजना को सल युवा प्रोग्राम पर सुपालन के लिए अनुदान यह सब इनुना जिक्र किया है आगे देख लिए महलाओं के इस सब्सक्राइब करें नहीं हो पाता है इसलिए सरकार को पर जाच की जाए जिससे ला भारतियों को इसका पहुंच सके उप्यूक्त उठाए गए कदमों में आइसी डीम अमडीम तथा रासन सुरक्षा परदान करके राजगरीबों पर धियान के दिरित कर रहा है जिसमे समाजी को आर्थिक विकास हो सके तो यहां पर इनको 13 नमर मिला है अगला देख लेते हैं अब जो हम लोग जा रहे हैं वो जा रहे है कोशन नमर 8 पर इहांब बथा का मापन कैसे किया जा सकता है माना विकास का प्राप्त करने के लिए सरकार के साथ परतिपता आएं क्या है इंको प्राप्त करने आप यहां पर देखिए section two में सिर्फ असान भी हो जाएगा बिहार का भुगोल या अर्थिक भुगोल तो सिर्फ बिहार अच्छी बात है आप सिर्फ भिहार को पढ़िए अच्छे से पीजिए बहुत ज़्याद है भुठेकना है कम पढ़िए यह अच मानब्यकास कारी सुची प्राप्त करने के लिए विहार सरकार के साथ निश्चे परतिवेक्टि आए और यहां बता है कि के और चिबन प्रतियासा कि किस तरह किस तरह से होता हैँ वंगा घुक्ण प्रतियासा कि है नाखाया को अप्धाइक करने के साथ परतिवद्दद्दा के पर रोजगार भुक मरी ठीक है निया था कि बिहार सरकार दोरा साथ परतिबद्दा है मानविकास काड़ सुची को प्राप्ट करने के लिए और राजुं से काफी जैदा है जो है 25-75 बिहार की बिहार के प्रति बैक्ती या दूसरे राजुं के अपिक्षाथ यंति कम है पर्ति-बैक्ति आये जब कि साक्षर्था दर्स बहुत कम है रोजगार बामले में बिहार उध्योंक-दंदे का प्रयाब्त अभाव है और यहां और राजमी भुक्मरी की समस्या भी जैदा भारत का भी कर रहें लिए सरकार के साथ परतिवाद्था उन्हों ने दर्सा दिया और फिर उसके लिए साथ निश्चे तो यह अच्छा यह अच्छा यह तो बिहार सरकार की योजना हैं अस्थानी अस्तर प्रमहिलाओं को 50% के बिहार सरकार माना विकास के कार्यों सुची को प्रतिपता बनाए रखते हुए आर्थिक विकास में जो है भी सहयोग कर रहा है अब यहां पर इन्होंने क्या लिखा है कि कंटिन्यू टू एक मिर्ट देख लेते हैं कि इसको थोड़ा सा और करना था तो यह नमर इनको और मिलता ठीक है न सही धंक से नहोंने कोसिस किया है अंडाउडबल लेकिन थोड़ा सा हमको लगता है कि इनको एंसर रैटिंग में आभाब था या मेंस में जो है उससे पहले प्री एंसर रैटिंग का आभाब था और इस दीन में आपको पता है कि साइंस टेक के कुश्चन होते हैं और से आपको दो ही कुश्चन का उतर देना होता है यह 36 नमर का होता है तो पहला कुश्चन था कि भारत वर्स दुनिया का कोविड विद्वारी से सबसे अथिक परवावेट दूसरा देस है अब देखिए कर सबसे अधिक परवावेट दूसरा राष्ट है इस जानले वाइरस के लिए समाजिक दूरी है मास्क के परियोग के साथ एक तेज ठीका करण परकिया आवसक है अब धारना के दृष्टिक रखते हुए हमारे राष्ट द्वारा कोविड उने इस उन मुलन के लिए उत्था है भी तक किसी नहीं की है फिर भी इसके बाद की प्रॉबरी से सबसे दृभाविट थे रहा है कि उसमें कोवीड दो सेकेंड फेज था ना उसके बाद की प्रसन के उठा था इस जाले बाव वायरस से बचने के लिए रवल वेचो दोरा जारी किया रहा है और भी जो है यहां पे ठीक अकरण का बात की जा रहा है इसमें कि इंडिया अब धारना का पलन करते हुए निर्भ सबस्क्राइब करने दलिए अब और बारत सरकार अफ़ारत अबंद और ती यहां चलाए जा रहा है तो कि यहां रहे लिए नियुक्त प्रहरत भारत अभियान अंतरगा तीन पर राहत पैकेज की गश्रणक की है लगवग 42,000 करोड का यहां पैकेज भारती अर्थव्यवस्था को बढ़ाने में देखिए क्या था यहां पर अर्थव्यवस्था के लिए था यह जीज की जिक्रिक करने इसको यहां पर जिक्रिक किये हैं तो उसी को आप मेकिन इंडिया और साइंस टेक की बात आप कर रहे ह सब्सक्राइब करने में इंडिया में और उसका परभाब कोवीड जैसे कि आपको आई देखिते हैं और सब्सक्राइब हैं जैसे कि महिलाएं जो है मास्क बना रही थी तो उसका भी था उसके बाद और जो छोड़ी-छोड़ी चीजें है वो सब हैं है ठीक है तो भारतरकार तो में संगर्ठन को बढ़ावा दिया जा रहा है हाली में परिभासा बदला गया है में समी का और रोजगा ने यह भी तो इस तरह से आप बता सकते हैं और शोड़ी-छोड़ी चीज लो यदि मसमी के तहट जो है चोड़ा-चोड़ा किट का वित्रण किया गया था ठीक है न मतलब जांच कीट का निर्मान किया था बरे पर उससे लाब हुआ इस तरह की चीज़ों को आप कीजिए तो यह पर आपको भी धिया रखना है अब आई यह प्याला योजना अब यहां के अंतरगात पीला योजना को बठावा दिया जा रहा है इसके इसमें सामिल मास्क यह सब ठीक है और को न मूलन के लिए जो है उसकी कई गतिविद्यों के माध्यम से भारत-दुनिया का फार्मा बन पाकिस्तान जैसे पर उसी देशों के तुलना अर्थवरस्था बनने का है यहां पर उतर के दौरान कि हमको अर्थवरस्था पर जाना है कि पतलब यह थोरा सा कंफ्यूज कर गये साथ सवाल के समझ नहीं पाए थे बाकि इन्होंने जो डाटा दिया है कुल मिला के बहतर है लेकिन इससे और बहतर किया जा सकता था जो चीज में आपको बताया कि आपको भूलना नहीं है हमको कि हमको आखर में उत्तर क्या देना है जो बिच बिच में जब आप एक्जामनेशन में एंसर राइटिंग कर रहे हैं तो ध्यान दीजिएगा एक दो बार पर करके जब ए को अब बढ़िएगा थोड़ा से कम भी लिखिए का आपको नमर खुब मिलेगा याद रिखिएगा कितना भी लिखती दीजिए कोई फरक नहीं पड़ने वाला है वही एवरेज की स्रेनी में आप आप आजएगा उसके बाता बिहाराज अब यह था आपको कि फ्लट की बा कि मेरा 126 नमर मिला इस बार 126 नमर मिलने कि यह जो बारमा प्रसन है उसको मुझे एंसर देने क्लिए मात्र अंतिमा पेज बचा था और मात्र 2-3 में मैंने कुछ-कुछ लिखा था उसको यह प्रॉपर वे में तीन सारे तीन पेज चार पेज में लिखता और सब डाटा का समय भी नहीं था क्योंकि उस दिन हमको 10 मिनट लेट से हमारे पूरे रूम में मिला था बहुत सारी चीज़ें हुई थी उस दिन तो एक यह भी रिजन था नहीं तो हमको लगता है 126 तो नहीं रहता 130 32 33 तक तो निक्षित रूप से चला जाता मेरा इस बार भी हलाकि मेरा ज को सी महाननदा गंटक जैसी नदियां है पिक्राल लूप करते हैं तो दच्छिन बिहार में आपको सालों भर पानी नहीं रहने की समस्य रहता है और बार और सुखा किस्तिति यहां पर बहुता रहे हैं कि जिसको दूर किया सकते हैं और रोवर्स रोवोट का ड्रॉन है बात की दुरखटना का पता लगाने में सहता हो सकता है और जो है ड्रोन की मदद से आपदा परभावित चेत्रों में रहात कारी को आसान बना जा सकता है और यह ने आपने अच्छा है नहीं लिखा है रोबोट का उपयोग के रहात बचाव कारे के लिए असानी से किया जा सकते हैं वज्ड प्रहाड एप जो भीहार का है जो मतलब की जो बिजली जिसको ब्रियोग प्रियोग सफलता पुरवक्त किया था और इसके द्वारा सहर में बाड़ प्रभावित चोड़ चेत्रों को पहचान कि वहां पर सिग्र साहता पहुंचाए गई थी बिहार का लगवग जिला बाड़ से प्रभावित है बारता सूखा के अलावे बिहार नेपाल के साथ सीमा साजा करने के साथ भूकम प्या जोन में प्रवंधन के माध्यम से बाड़ है कि समस्याओं को दूर किया जासके तो बारा नमर इनको मिला है तो कुली मिलाक इनको 107 नमर मिला है आपने देख लिया है कि मैंने बता भी दिया कि कहां का सेक्षिन में आपको इंप्रोवाइज करना है जाकि आपको सरसर में अच्छा को सेयर करूंगा मैंने बता दिया कि मैंने अपना अंधिम कोश्चन मातर एक ही पेज में लिखा था अब समझ सकते हैं कि मैं पर पास समय भी नहीं था मातर दो तिन मिनट में अब समझे कि बाड़ के वारे में 36 नमर के कुश्चन को मैं एक पीज में लिखोंगा क्या लिख आपके लिए लाकर लेते कराते रहेंगे इस वीडियो को अच्छे से देख लें मतलब की समय नहीं है तो 2x में जूम करके देख लें अपने दोस्तों के साथ सेयर करें और जो भी इस वीडियो में आपको पॉइंट्स बताएगे उस पॉइंट्स को नोट कर लें ठीक है न और उसके अकॉर्डिंग अपने सरसट के त्यारी में धियान रखिएगा तो निश्यत रूप से आपका एस कोडिंग रहेगा यह सबजेक्ट जीस टू और जीस टू अच्छा रहा तो आपके सफलता के गैरेंटी भी पढ़ जाएगा थैंक्यू वरी मच चैनल को अधिक से करें